सब्सक्राइब करें मेरे YouTube channel study with NCERT को और घंटा बटन दबाएं ताकि मेरा हर वीडियो पहले पहुंचे आपके पास।
Study with NCERT में आपका स्वागत है। आज हम लोग पांचवा चैप्टर पढ़ेंगे जिसका नाम है major domains of the earth. Major का मतलब होता है बड़ा, डोमेन्स का मतलब होता है कार्य क्षेत्र या क्षेत्र कह लीजिए, मतलब जो बड़े बड़े क्षेत्र हैं उन्हीं के बारे में पढ़ना है। अब जैसे कि कहीं पे वाटर है, सिर्फ पानी ही पानी है, तो उसे एक अलग क्षेत्र मान लिया गया है। कहीं सिर्फ लैंड ही लैंड है तो उसे एक अलग क्षेत्र मान लिया गया है। कहीं सिर्फ एयर ही एयर है तो उसे एक अलग क्षेत्र मान लिया गया है। इस तरीके से पृथ्वी को डिवाइड किया गया है। हम लोगों ने पिछले चैप्टरों में पढ़ा था कि पृथ्वी एक यूनिक planet है क्योंकि इस पे लाइफ एग्जिस्ट है। और इस पे लाइफ क्यों एग्जिस्ट है? क्योंकि इस पे लैंड, वाटर एंड एयर है। ये तीनों चीज़ ना रहे तो लाइफ का पॉसिबल होना नामुमकिन है। तो जहाँ पे लैंड ही लैंड है, जिसे सॉलिड पोर्शन कहा जा रहा है, कि जहाँ पे लैंड ही लैंड है पृथ्वी पे, तो उसको Lithosphere कहा गया है, ठीक है। और जहाँ पे वाटर ही वाटर है उसे Hydrosphere कहा गया है। और जहाँ पे एयर ही एयर है, जैसे कि ये आकाश, तो उसे Atmosphere कहा गया है। अब देखिए, लिथोस मतलब होता है, ये ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है स्टोन। तो Lithosphere, स्फीयर मतलब ये समझ लीजिए क्षेत्र, वैसे इसका मतलब गोला होता है। तो Lithosphere मतलब हो गया कि ऐसा जगह जहाँ स्टोन हो। अब जैसे कि लैंड है, पृथ्वी है, पे ये सॉइल है, माउंटेन्स हैं, तो ये सभी जो लैंड्स हैं उन सभी को Lithosphere कहा गया, ठीक है। उसके बाद Atmosphere, एटमोस का मतलब होता है वेपर। वेपर समझ सकते हैं कि गैसियस फॉर्म में वाटर का होता है। तो जहाँ पे सिर्फ गैस ही गैस हो, जैसे कि Atmosphere, ये आप हवा देखते होंगे आकाश में, तो इसे एक अलग नाम दे दिया गया है कि Atmosphere हो गया। और Hydrosphere, हाइड्रो का मतलब ही होता है वाटर, हुडोर वर्ड है ग्रीक में, तो इसका मतलब होता है वाटर। तो यानी कि जहाँ वाटर ही वाटर हो, जैसे Ocean आपने सुना होगा, समुद्र, तो वो सभी जो है उन्हें Hydrosphere कहा गया है। इस इमेज को देखिए, इसमें सभी दिख रहे हैं, ये जैसे वाटर वाला पार्ट हो गया तो ये Hydrosphere हो गया, जहाँ समुद्र मान लीजिए हो गया। उसके बाद ये जो लैंड वाला जो माउंटेन की तरह दिख रहा है, ये आपका Lithosphere हो गया। और ये जो Atmosphere दिख रहा है जिसमें चिड़िया उड़ रहा है आकाश, ये Atmosphere हो गया। और ये इमेज देखिए वर्ल्ड का, पूरी दुनिया में पिछले चैप्टर हम लोगों ने पढ़ा था ब्लू कलर से वाटर बॉडीज को दिखाया जाता है, तो ब्लू कलर से जितने दिख रहे हैं ये सभी ओशियंस हैं, और ये जो है ये सभी लैंड्स हैं। तो इस तरीके से टू डिवीजन तो पृथ्वी पर हो गए, और पृथ्वी के ऊपर में आकाश जो है उसे Atmosphere कहा गया। और Biosphere बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये तीनों में से, इस इमेज को देखिए, ये जो घेरा हुआ है, ये तीनों में से जो निकलता है जहाँ पे लाइफ पॉसिबल है उसे Biosphere कहा जाता है। अब देखिए पृथ्वी के अंदर जाइएगा तो एक खास लिमिट है, जहां तक जाइएगा तो लाइफ पॉसिबल है, उसके बाद लाइफ पॉसिबल नहीं है, उसके बाद लाइफ रहता ही नहीं है। कुछ और साइंटिस्ट लोग जाते हैं तो अपने प्रोटेक्टिव वस्त्र लेकर जाते हैं। या फिर आकाश में ऊपर बढ़िएगा तो लाइफ एक खास जगह तक है, वहाँ से ऊपर बढ़िएगा तो आप मर जाइएगा। तो वहाँ भी जा, जाते हैं लोग, ऐसा नहीं है नहीं जाते हैं, लेकिन प्रोटेक्टिव लेयर्स लगाकर। तो लाइफ जो पॉसिबल है जो इस रेंज के बीच में है, जहाँ पे Lithosphere भी हो जाएगा, जैसे कि मेढक और ये कॉकरोच ये सब नीचे जमीन के धरती में भी रहते हैं, तो ये Lithosphere में रहते हैं। उसी तरीके Atmosphere में आप बकले ये सब चिड़ियों को देखते होंगे। उसके बाद Hydrosphere में वाटर में आपने देखा होगा बहुत कुछ रहते हैं, मछली हो गई। तो ये सभी लाइफ पॉसिबल जगह है, इन सभी को लाइफ पॉसिबल है। तो यहाँ पे Biosphere कहा जाता है। बायो का मतलब ही होता है लाइफ और स्फीयर मतलब क्षेत्र समझ लीजिए, तो Biosphere. तो इन सभी का डिफिनेशन देख लीजिए, यहाँ पे बहुत अच्छा से लिखा हुआ है, यह है डिफिनेशन। अब आइए इन चारों स्फीयर्स को डिटेल में पढ़ते हैं। Lithosphere को लगभग मैंने बता ही दिया। यहाँ पे वर्ड है क्रस्ट। तो देखिए पृथ्वी को अंदरूनी तौर पे तीन भागों में बांटा जाता है, क्रस्ट, कोर एंड मेंटल। तो ये ऊपर वाला जो पार्ट है क्रस्ट, इस इमेज में देखिए, ये क्रस्ट के को ही ले लिया जाता है Lithosphere में। इसी में जब ऊपर उठा हुआ होता है जहाँ, तो माउंटेन होता है इस तरीके से। उसके बाद पृथ्वी का जब आप नक्शा देखिएगा तो देखिएगा कि ज़्यादा पार्ट्स वाटर के हैं, लगभग 71% वाटर हैं और 29% लैंड हैं। तो लैंड से कम है। और जहाँ जहाँ लैंड्स मिलते हैं, देखिए लैंड्स को यहाँ इस इमेज में देखिए, बड़े बड़े मासेस ऑफ लैंड्स हैं, लेकिन कहीं कहीं पे हैं, और वाटर उन चारों तरफ घिरे हुए हैं, लैंड्स को घेरे हुए हैं। तो जो बड़े बड़े मासेस ऑफ द लैंड्स हैं, जो कि लगभग 7 हैं बड़े बड़े, उन्हें 7 Continents कहा जाता है और Ocean बेसिन्स कहा जाता है इन वाटर्स को। ये भी लगभग 5 हैं, लेकिन 4 से ऊपर ही गिने जाते हैं। तो लग, उसके बाद Ocean बेसिन्स, बेसिन्स का मतलब होता है जलकुंड, जहाँ मतलब जल का भंडार हो, तो Ocean बेसिन्स इन्हें कहा जाता है। ये सभी ओशियंस एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, लेकिन ऐसा कोई जरूरत नहीं है कि ये Continents जो हैं एक दूसरे से कनेक्टेड ही हो, कहीं कनेक्टेड है कहीं नहीं है। तो ओशियंस कनेक्टेड होने की वजह से लेवल ऑफ वाटर जो ओशियंस में हो, अब किसी चीज़ का हाइट मापना हो तो हम लोग धरती पर से माप लेते हैं, लेकिन मान लीजिए माउंटेन एवरेस्ट है और उसकी हाइट नापना हो तो कहीं से नापा जाएगा तो कम हो जाएगा, कहीं से ज़्यादा हो जाएगा। तो एक नीचे एक लेवल मान लिया जाता है कि इसी लेवल से पूरी दुनिया में हाइट नापे जाएंगे और उसे सी लेवल कहा जाता है, क्योंकि पूरी दुनिया में सी का मतलब ओशियंस का लेवल सेम रहता है, तो उसी को ले लिया जाता है सी लेवल में, ठीक है। तो उसी को सी लेवल कहा जाता है, उसे जीरो मान लिया जाता है। वहां से जो भी चीज़ नीचे होगा उसे डेप्थ गहराई मापा जाएगा और वहां से जो ऊपर होगा उसे ऊंचाई नापा, मीन सी लेवल भी कहा जाता है। और वहां से अब जब हाइट नापा जाता है माउंट एवरेस्ट का तो 8848 मीटर्स होता है।
लेकिन ये अब बढ़कर 8850 से भी ज़्यादा हो गया है और जो कि सबसे हाईएस्ट माउंटेन है। यहाँ पे वर्ड है पीक। पीक का मतलब देखिए, माउंटेन्स होते हैं, माउंटेन्स में जो ये ऊपर वाला सबसे हिस्सा होता है उसी को पीक कहा जाता है। तो हिमालय में बहुत से पीक हैं, लेकिन माउंट एवरेस्ट का जो पीक है वो सबसे ऊंचा है, जो कि 8848 है। उसी तरीके से मैरियाना ट्रेंच जो कि पैसिफिक ओशियन में है, आगे हम लोग पैसिफिक ओशियन को पढ़ेंगे, जिसका गहराई 11022 है, मीटर्स है, लेकिन ये अब बढ़कर 11033 से भी ऊपर हो गया है। तो ये सबसे ग्रेटेस्ट डेप्थ है दुनिया का। ये क्वेश्चन दोनों बहुत। यहाँ पे कुछ आंकड़ा दिया हुआ है कि कौन सबसे पहले एवरेस्ट पे चढ़ा, कौन बाद में, कौन लड़की इतनी लेडीज थी जो पहले चढ़ी, तो ये सब देख लीजिएगा। अब आइए Continents के बारे में पढ़ते हैं। तो मैंने बताया कि सात Continents हैं, जिसका नाम है Asia, Europe, Africa, North America, South America, Australia and Antarctica. इसमें इस इमेज को देखिए, नॉर्थर्न जो हेमिस्फीयर है, जैसे ये इक्वेटर हो गया, तो नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में ज़्यादा लैंड मासेस हैं, मतलब कि ज़्यादा Continents नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में है। साउथर्न हेमिस्फीयर में कम लैंड मासेस है, मतलब कि ज़्यादा ओशियंस हैं। तो नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में अधिक लैंड मासेस हैं, इसीलिए इसे हेमिस्फीयर ऑफ लैंड्स भी कहते हैं। अब आइए एक एक करके सभी Continents के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले एशिया के बारे में पढ़ेंगे हम लोग, क्योंकि ये सबसे बड़ा कंटिनेंट्स है, ये देख सकते हैं, और इसी में हम लोग का देश इंडिया है। तो चलिए एशिया के बारे में पढ़ते हैं। एशिया सबसे बड़ा कंटिनेंट्स है, पूरी दुनिया के लैंड मासेस के वन थर्ड लैंड एशिया के पास है, लगभग उनतीस परसेंट के आसपास एशिया ही कवर कर देता है। इसी के निचले वाले हिस्से से देखिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरता है और यहाँ से गुजरता है आपका प्राइम मेरिडियन, तो इससे ईस्टर्न पार्ट में एशिया है, तो इसलिए ईस्टर्न हेमिस्फीयर में एशिया पड़ता है। यहाँ पे एक माउंटेन दिख रहा है, उरल माउंटेन, तो इसी उरल माउंटेन से एशिया अलग होता है यूरोप से, ठीक है। और यूरोप और एशिया के बीच में देख सकते हैं वाटर कम ही है, फिर भी इसे दोनों को अलग कंटिनेंट नाम दिए गए हैं। इन दोनों महाद्वीपों को, जिसे आप Continents इंग्लिश में कहते हैं, एक नाम भी दिया जाता है, जैसे कि यूरोप प्लस एशिया करके यूरेशिया इसे कहा जाता है। अब आइए एशिया के पड़ोसी यूरोप को पढ़ते हैं। आपने सुना होगा यूरोप में बहुत सारे कंट्रीज का नाम फ्रांस, जर्मनी और इंग्लैंड यहीं पे हैं, और ये बहुत छोटा है एशिया के तुलना में, देख सकते हैं। यहाँ पे जो ऊपर में आर्कटिक सर्किल गुजरता है, जिसे हम लोगों ने लॉन्गिट्यूड्स में पढ़ा था, तो आर्कटिक सर्किल इसी यूरोप से भी गुजरता है।
और ये तीन साइड से देखिए समुद्र से घिरा हुआ है। नीचे में मेडिटेरियन सी आपको दिख रहा होगा, ऊपर में। अब आइए अफ्रीका के बारे में पढ़ते हैं। तो अफ्रीका में एक यूनिक फीचर है कि इसके बीचों बीच से इक्वेटर गुजरता है। इसका अधिकतर जो लैंड्स हैं वो इक्वेटर के ऊपर है, मतलब कि नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में पाए जाते हैं। और ये ऐसा कंटिनेंट है जिसके बीच से तीनों लाइनें गुजरती हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ट्रॉपिक ऑफ। आपने नील रिवर का नाम सुना होगा जो कि दुनिया का लॉन्गेस्ट रिवर है, वो यहाँ पे है जो कि अफ्रीका में पाया जाता है। आपने हॉट डिजर्ट, सहारा डिजर्ट के बारे में सुना होगा जो कि दुनिया का सबसे बड़ा डिजर्ट है, वो भी यहीं पे पाया जाता है। देखिए यहाँ पे ये मौजूद है। अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका को समझने से पहले आइए Isthmus और strait को समझ लेते हैं, क्योंकि ये बहुत जरूरी है। Isthmus उसे कहा जाता है कि जैसे नैरो लैंड, पतली सी लैंड एक कंटिनेंट से दूसरे कंटिनेंट या एक देश से दूसरे ऐसे मिली हुई हो, ठीक है। लैंड मासेस, यहाँ पे लिखा हुआ है narrow strip of land joining two land masses. Land हो बड़ा बड़ा और दोनों को एक पतला लैंड जोड़ता हो, उसे Isthmus कहते हैं। जैसे कि ये देख सकते हैं, ये Isthmus ऑफ पनामा है जो कि नॉर्थ अमेरिका को साउथ अमेरिका से जोड़ता है। strait उसे कहते हैं कि ज-, एक दो सी हैं, वाटर बॉडीज हैं मान लीजिए बड़े बड़े, और दोनों को एक दूसरे से पतले से मिल, मिलाता हो, उसे strait कहते हैं। जैसे कि इंडिया और श्रीलंका के बीच देख सकते हैं, ये थोड़े थोड़े लैंड मासेस हैं लेकिन उसके बीच बीच में कुछ जगह बचे हुए हैं जिसमें इसे ये ओशियन वो ओशियन के, जिसे अरबियन Ocean इधर कहा जाता है, इसे बे ऑफ बंगाल कहा जाता है, दोनों को मिलाता है, गैप छूटे हुए हैं, इन्हीं को strait कहते हैं। बहुत जरूरी है, याद रखिएगा। या ये जो दो लैंड मासेस दिख रहे हैं, इसमें ऊपर वाला जो कि नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में है इसलिए इसे नॉर्थ अमेरिका भी कहा जाता है, और नीचे वाला का अधिकतर पार्ट साउथर्न हेमिस्फीयर में है इसीलिए इसे साउथ अमेरिका कहा जाता है। पहले हम लोग नॉर्थर्न, नॉर्थ अमेरिका के बारे में पढ़ेंगे। इसी में एक देश है यूएसए, जिसे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका या शॉर्ट में हम लोग अमेरिका कहते हैं, जिसके राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप हैं। नॉर्थ अमेरिका दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। साउथ अमेरिका में दुनिया का सबसे लंबा मतलब कि लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज पाया जाता है, जिसे एंडीज माउंटेन्स कहा जाता है। देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक है। यह हिमालय से भी बड़ा है। हिमालय में माउंट एवरेस्ट सबसे हाईएस्ट है। हाईएस्ट एंड लॉन्गेस्ट में डिफरेंट है। हाईएस्ट मतलब कि हाइट सबसे ज्यादा है, लेकिन लंबाई में एंडीज माउंटेन है। इसी में अमेजन रिवर मिलता है साउथ अमेरिका में ही। अमेजन रिवर दुनिया का सबसे बड़ा है, लार्जेस्ट रिवर है। तो लार्जेस्ट और लॉन्गेस्ट में भी अंतर है। लॉन्गेस्ट मतलब लंबाई में सबसे बड़ा नील रिवर है, लेकिन लार्जेस्ट मतलब कि एरिया में, देखिए इस रिवर का एरिया ज्यादा है, इधर छिटका है उधर। आइए ऑस्ट्रेलिया Continents के बारे में पढ़ने से पहले आइलैंड के बारे में समझते हैं। देखिए आइलैंड जो वो लैंड मासेस होते हैं जिसके चारों तरफ से वाटर घिरा हुआ हो, जैसे कि ये देखिए, ये अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है जो कि इंडिया के अंडर में आते हैं। इनके चारों तरफ से ओशियंस घिरे हुए हैं तो इसे आइलैंड कहा जाता है। अब ऑस्ट्रेलिया दुनिया का सबसे छोटा महाद्वीप है, ये पूरी तरीके से साउथर्न हेमिस्फीयर में है, देख सकते हैं जीरो डिग्री है, और इसे आइलैंड कंटिनेंट भी कहा जाता है। अब समझ, साउथ पोल पे एक कंटिनेंट दिख रहा होगा जिसका नाम है अंटार्कटिका। ये पूरी तरीके से पोल के बीचों बीच है, मतलब साउथ पोल है उसके चारों तरफ से अंटार्कटिका है। यहाँ पे लगभग छः महीने रात ही होते हैं और दिन ही होते हैं, ये तो पता ही होगा, जिसकी वजह से सूरज का रोशनी छः महीने नहीं पहुँच पाता है, तो सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा और यहाँ पे बर्फ ही बर्फ जमे होते हैं। यहाँ पे लाइफ पॉसिबल नहीं है। लेकिन यहाँ पे बहुत से देशों का रिसर्च सेंटर्स हैं, साइंटिस्ट लोगों ने बना रखा है रिसर्च के लिए। इंडिया का भी दो रिसर्च सेंटर यहाँ नाम दिया हुआ है। आइए Hydrosphere के बारे में पढ़ते हैं। तो हम लोगों ने देखा कि वाटर की मात्रा अर्थ पे बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी कहा जाता है कि वाटर का स्कारसिटी है, कमी खल रही है। ये इसलिए क्योंकि 97% ऑफ वाटर जो है ओशियंस और सीज में मौजूद हैं जो कि साल्टी हैं, और लगभग 2% वाटर आइस के फॉर्म में है, और फिर 1% जो बच गया उसमें से 0.7% इधर तिधर हैं, और 0.3% या 0.03 का ये फ्रेश वाटर के रूप में मौजूद हैं। मतलब कि बहुत कम वाटर हैं जो। अब आइए ओशियंस के बारे में पढ़ते हैं। तो ओशियंस में वाटर होते हैं, वाटर के उसमें तीन तरह के मूवमेंट देखने को अधिकतर मिलते हैं, waves, tides and ocean currents. इन दोनों तीनों का नाम याद कर लीजिए, डिटेल में हम लोग आगे पढ़ेंगे। और पांच ओशियंस मुख्यतः हैं, वैसे और भी हैं लेकिन पांच बड़े-बड़े हैं। तो वो पैसिफिक Ocean है, Atlantic, Indian Ocean, Southern Ocean and Arctic Ocean. Size के आधार पे ये लिखे हुए। मैरियाना ट्रेंच इसी पैसिफिक Ocean में है, क्योंकि ये सबसे बड़ा है तो इसी में सबसे गहरा भी स्थान मिल जाता है। और पैसिफिक Ocean लगभग लगभग सर्कुलर इन शेप है, इसी में इसको। अटलांटिक Ocean को पढ़ने से पहले हम लोग एक वर्ड पढ़ें, इंडेंटेड कोस्ट लाइन। देखिए इंडेंटेड मतलब समझ लीजिए खुद रुखड़ा। देखिए जो कोस्ट लाइन है मतलब कि ये लैंड हो गया और इधर मान लीजिए वाटर हो गया, तो ये इंडेंटेड है, आगे पीछे आगे पीछे। अब इस जो आगे वाला पार्ट है इस पे आसानी होता है पोर्ट एंड हार्बर बनाने में। हार्बर और पोर्ट उसे कहा जाता है जहाँ पे रुकने का स्थान हो, जैसे कि स्टेशन समझ लीजिए। इस इमेज को देखिए, यही अटलांटिक Ocean है। इसके शेप को आप देख सकते हैं कि ये एस शेप्ड है, एस की तरह है। और इसके कोस्ट लाइन जो है, जैसे कि ये अफ्रीका और ये सब डेवलप्ड कंट्रीज भी हैं इधर, और इंडेंटेड कोस्ट लाइन भी है, तो हार्बर्स एंड पोर्ट्स बनाने में आसानी होता है। तो इस तरीके से इधर बहुत आवागमन होता है सी के जरिए से, इसलिए इसमें बहुत बिजी होता है, मतलब कि बहुत से शिप्स आते हैं जाते रहते हैं। तो इसे ये इंडियन Ocean है।
ये इंडिया है अपना देश, तो इसीलिए इंडिया के नाम पे इसे इंडियन Ocean नाम रख दिया गया है। ये एक एकलौता Ocean है जिसका नाम, ये साउथर्न Ocean है। साउथर्न का मतलब ही समझ सकते हैं कि साउथ पार्ट में है, इसलिए साउथर्न Ocean कहा जाता है। ये अंटार्कटिका है, इसके चारों तरफ लगभग 60 डिग्री ये हो गया, तो यहाँ से ये रहता है, तो इसे चारों तरफ घेरता है अंटार्कटिका को। इसे यहाँ हम लोगों ने पढ़ा था आर्कटिक सर्किल, तो इसी के ऊपर में जो आर्कटिक Ocean है, तो इसी को आर्कटिक Ocean कहा जाता है, जो कि नॉर्थर्न पोल पे लगभग है। और ये एक strait से पैसिफिक Ocean से जुड़ता है। strait मैंने समझा दिया है, जिस strait को बेरिंग। अब आइए Atmosphere के बारे में पढ़ते हैं। तो पृथ्वी चारों तरफ से लेयर ऑफ गैसेस से भरी हुई है, जिसे Atmosphere कहते हैं। ये जो गैसेस हैं ये लगभग 1600 किलोमीटर हाइट तक मिलते हैं। धीमे धीमे कम होते होते उसके बाद वैक्यूम आ जाता है, मतलब वहाँ कुछ भी नहीं रहता है, एयर भी नहीं, वैसा स्थान आ जाता है। ये गैसेस में 99% नाइट्रोजन और ऑक्सीजन कंट्रीब्यूट करते हैं। 78% नाइट्रोजन है एंड 28, 21% ऑक्सीजन है, ये आप जानते होंगे। इसमें 0.03% कार्बन डाइऑक्साइड है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऑक्सीजन आप जानते होंगे कि ब्रीथिंग के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, और प्लांट्स के लिए फोटोसिंथेसिस के लिए कार्बन डाइऑक्साइड कितना इंपॉर्टेंट है, और नाइट्रोजन ग्रोथ ऑफ ऑर्गेनिज्म के लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे कि बच्चा छोटा होता है वो बड़ा होता है, तो इसमें नाइट्रोजन का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है, प्लांट्स में भी और एनिमल्स में सभी में। ये वैसे गैस के फॉर्म में नहीं लिया जाता है, नाइट्रेट्स के फॉर्म में लिया जाता है, आगे हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे कभी। और ये कार्बन डाइऑक्साइड का एक और इंपॉर्टेंस है कि ये हीट को ट्रैप करता है। जैसे कि ऊपर से आसमान से गर्मी आई और धरती पे पड़ी, और हीट फिर अगर ऊपर चली जाएगी तो वो हीट कम हो जाएगा, मतलब धरती गर्म नहीं रह पाएगा, इसमें टेम्परेचर में डिफरेंस आने लगेंगे। लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड उठी उस हीट को ट्रैप करता है और मेंटेन करता है टेम्परेचर को, जिसे ग्लोबल वार्मिंग कहा जाता है। ठीक है, तो अगर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है तो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ जाएगी, मतलब कि दुनिया Atmosphere को पांच पार्ट में बांटा जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं ट्रोपोस्फियर जो कि सबसे निचला हिस्सा है, उसके बाद स्ट्रेटोस्फियर, उसके बाद मेसोस्फीयर, फिर थर्मोस्फीयर, फिर एक्सोस्फीयर। इन लोगों को डिटेल में हम लोग आगे कभी पढ़ेंगे। डेंसिटी यहाँ वर्ड है, डेंसिटी मतलब होता है कि मास पर वॉल्यूम, मतलब कोई सामान है जैसे किसी रूम में और मान लीजिए दस सामान है, तो उस रूम में अगर मान लीजिए बीस सामान है किसी और रूम में, तो वो जो जिस रूम में बीस सामान है उस, उसका डेंसिटी ज़्यादा हो गया, ऐसे अभी समझ लीजिए। और जिसमें दस सामान है उस वो कम हो गया। उसी तरीके से एयर मोलेकुल्स जो होते हैं वो पृथ्वी के सी लेवल पे बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इसे डेंसिटी, हायर डेंसिटी कहा जाएगा। और फिर ऊपर जैसे जैसे जाइएगा एयर का मात्रा घटते जाता है, ऊपर जाते जाते एयर ख़त्म भी हो जाता है। तो उस समय जब जैसे कि कोई क्लाइंब करता है, जैसे ये चढ़ रहा है ऊपर, तो आकाश में जब ऊपर बढ़ेगा माउंट माउंटेन्स पे, तो एयर ख़त्म होने लगेगा, तो उसे ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, फिर वो मर भी सकता है। इसलिए जो क्लाइंबर्स होते हैं वो ऑक्सीजन लेकर के चढ़ते हैं।
और कभी कहीं एयर का प्रेशर ज़्यादा हो जाता है, कभी एयर का प्रेशर कम हो जाता है, उसी को डेंसिटी कह सकते हैं आप। तो इस तरीके से कम जहाँ होता है उधर दौड़ता है एयर, ठीक है। तो इसीलिए moving air is called wind, ये आप लोग फोर में पढ़े होंगे। तो ये डिफरेंस ऑफ प्रेशर के कारण होता है। अब आइए Biosphere के बारे में पढ़ते हैं। स्फीयर ऑफ लाइफ, ठीक है, ये पूरी अर्थ या पूरी यूनिवर्स में ये अर्थ पे ही मुमकिन है, ठीक है। और Biosphere का तो इसे कंजर्व करना बहुत जरूरी है, इसे बचाना बहुत जरूरी है। अगर ये खत्म हो जाता है तो फिर हम लोग नहीं रह पाएंगे, मर जाएंगे। यहाँ पे वर्ड है मैमल्स, तो मैमल्स वैसे स्पेसीज को कहा जाता है जो अपने बच्चे को पालती है, पोसती है, दूध पिलाती है, ऐसे। तो ऐसे में ह्यूमन बीइंग भी मैमल्स हैं। और प्लांट किंगडम और एनिमल किंगडम, दुनिया के जीवों को दो तरीके से बांटा गया है मुख्य रूप से, प्लांट और एनिमल। तो एनिमल में हम लोग भी आते हैं और प्लांट किंगडम में जो प्लांट्स हैं वो सब आते हैं। और अगर हम लोग एक दूसरे को देखें तो प्लांट और एनिमल किंगडम सभी एक दूसरे से डिपेंडेंट हैं। अगर मान लीजिए हम लोग एयर को या वाटर को डिस्टर्ब करते हैं तो उससे हम लोग को ही घाटा होगा। प्लांट्स को मान लीजिए कट करते हैं तो उससे हम लोग को ही घाटा होगा। जैसे कि सुनामी आया था अंडमान निकोबार में, और इंदिरा पॉइंट वहाँ पे एक जगह था जिसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे कभी, तो वो सबमर्ज हो गया, मतलब कि वो पानी में मिल गया, ख़त्म हो गया, उस पर जितने भी जीव थे सब खत्म हो गए। तो इस तरीके से सुनामी आ सकते हैं। हम लोग को चाहिए कि इन्वायरमेंट से खिलवाड़ न करें। अब आइए क्वेश्चन आंसर करते हैं। पहला क्वेश्चन है what are the four major domains of the earth. तो four major atmosphere, hydrosphere, lithosphere और Biosphere हो जाएगा। Name the major continents of the earth. तो बड़े Continents कौन कौन से हैं, तो सात हैं, वो नाम दे दीजिएगा। Asia, Europe, Africa, Antarctica, Australia, North America, South America. उसके बाद name the two continents that lie entirely in the southern hemisphere. तो देखिए entirely in the southern hemisphere में कौन है, तो ऑस्ट्रेलिया है एंड अंटार्कटिका है। Name the different layers of the atmosphere. तो लेयर्स ऑफ द Atmosphere का नाम आप दे दीजिए। Troposphere, exosphere, mesosphere, thermosphere and stratosphere. तो लाइन से आप दे दीजिएगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा। Why is the earth called blue planet? तो ये हम लोग जानते हैं कि टू थर्ड पार्ट अर्थ का ढका हुआ है वाटर से, because two third part of the earth is covered with water. Uh, it uh, looks from space uh, blue, so it is called why blue planet. Why is the northern hemisphere called the land hemisphere? तो land hemisphere इसलिए क्योंकि लैंड उधर ज़्यादा है, तो इसलिए लिख दीजिएगा because the uh, land masses, most land masses are found in the northern hemisphere, so it is a land hemisphere. Why is the biosphere important for living beings? ये important question है। तो इसमें लिख दीजिएगा कि ये ऐसा स्फीयर है पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में नहीं बल्कि पूरी वर्ल्ड में, जहाँ लाइफ पॉसिबल है, लाइफ के लिए जो भी सामान चाहिए होता है इस स्फीयर में हम लोग को मिल जाता है। इसलिए Biosphere बहुत इंपॉर्टेंट है लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए। यहाँ पे एक mountain ranges that separate from Europe from Asia, तो यूरल माउंटेन्स है। उसके बाद continents of the northern hemisphere linked to southern hemisphere, तो Isthmus से जुड़ा हुआ है, ये आपको पता होगा। उसके बाद है major constituent of the atmosphere percentage, तो नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा है 78%। The domains of the earth consisting of solid rocks, तो सॉलिड रॉक्स कहाँ है, तो Lithosphere हो जाएगा। Which is the largest कॉन्टिनेंट तो आपको पता ही होगा एशिया। उसके बाद डीपेस्ट पॉइंट तो मेरीना ट्रेंच है। इंडियन ओशियन जिसका कंट्री के नाम से रखा गया है, अपने देश के नाम से। तो उसके बाद Biosphere तो कंटेक्ट ये तीनों का होता है, ये Biosphere हो जाएगा आपका। उसके बाद है यहाँ पे यूरेशिया हो जाएगा, दोनों यूरोप और एशिया को मिला करके। और फिर है हाईएस्ट माउंटेन पीक तो माउंट एवरेस्ट तो आपको पता ही होगा। यहाँ पे एक मैप स्किल दिया हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे लोकेट करने की कोशिश कीजिए। मैंने ये मेरे द्वारा हाईलाइट PDF अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, नीचे आप जाकर उसे देख सकते हैं, उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। धन्यवाद।